नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो है Coriander को, धनिए को गर्मियों में इजीली प्रोपगेट करना बताऊंगा, ग्रो करना बताऊंगा, जिससे आप लोग भी गर्मियों में बड़ी आसानी से Coriander को, धनिए को अपने घर पर इजीली ग्रो कर पाएंगे, प्रोपगेट कर पाएंगे। तो स्वागत है आपका Farming Tips यूट्यूब पर। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप लोगों को जो है Coriander के, धनिए के अच्छी क्वालिटी के देसी सीड परचेस कर लेने हैं। हमने यहाँ पर Coriander के देसी सीड लिए हुए हैं और आपको इस प्रकार के Coriander के, धनिए के देसी सीड किसी भी एग्रीकल्चर शॉप से आपको ले लेनी है। उसके बाद आपको एक कांच का ग्लास लेना है या फिर आप कोई बर्तन ले लीजिए और उस बर्तन में आपको इस तरीके से Coriander को, धनिए के बीजों को उसमें डाल देना है। इस तरीके से मैंने इस कांच के ग्लास में धनिए के बीज, धनिए के सीड अच्छे से डाल दिए हैं। उसके बाद आपको पानी लेना है और इस तरीके से आपको जो है ग्लास में पानी को भर देना है, जिससे हम जो हमारे धनिए के बीज हैं वो पानी में अच्छे से भीग जाएं। और इसे आपको छोड़ देना है कम से कम पंद्रह से बीस घंटे के लिए। चलिए दोस्तों, पंद्रह से बीस घंटे बाद मिलते हैं। तब तक हम मिट्टी रेडी के लेते हैं Coriander को ग्रो करने के लिए। तो फ्रेंड्स, हमने इस पॉट में मिट्टी पहले से ही फिल की हुई है। हमने यहाँ पर सत्तर परसेंट अपने बगीचे की मिट्टी ली है, तीस प्रतिशत उसी मिट्टी में हमने कॉम्पोस्ट, वर्मी कंपोस्ट ऐड की हुई है। मिक्स करके आपको इस तरीके से पॉट में मिट्टी फिल कर देनी है। तो फ्रेंड्स, ये चौबीस घंटे बाद की अपडेट है और जो हमारे धनिए के Coriander के सीड हैं वो पानी में अच्छे से भीग गए हैं। जो हमारे Coriander के सीड हैं वो पानी में अच्छे से फूल गए हैं। तो फ्रेंड्स, अब बारी आती है Coriander के सीड्स को लगाने की। चलिए अब मैं आपको इन्हें लगा करके भी दिखाई देता हूँ। तो सिंपली आपको अपने पॉट की जो मिट्टी है, जो सोइल है, उसके ऊपर आपको इस तरीके से Coriander के बीजों को अच्छे से बिखेर देना है, स्प्रिंकल कर देना है इस तरीके से। तो फाइनली फ्रेंड्स, मैंने मिट्टी के ऊपर Coriander के सीड्स को अच्छे से बिखेर दिया है, स्प्रिंकल कर दिया है। इस तरीके से आपको जो है Coriander के सीड्स को मिट्टी के ऊपर स्प्रिंकल कर देनी है। उसके बाद आपको इन्हें कवर करने के लिए प्योर डिकम्पोस्ट गोबर खाद लेनी है। अगर आपके पास गोबर खाद नहीं है तो आप मिट्टी से Coriander के सीड्स को कवर कर सकते हैं, ढक सकते हैं। इसके अलावा आप कोकोपीट से भी Coriander के सीड्स को कवर कर सकते हैं।
तो फाइनली फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर गोबर खाद से Coriander के सभी सीडों को अच्छे से कवर कर दिया है, ढक दिया है और उसके बाद इस तरीके से आपको जो है मिट्टी की ऊपरी सतह को समतल बना देना है। तो फ्रेंड्स, अब बारी आती है Coriander के सीड्स में वाइटिंग करने की। वाइटिंग पहली बार में आपको भरपूर करनी है और किसी ऐसी चीज़ से करनी है जिससे जो हमारे Coriander के सीड हैं वो उखड़े नहीं। तो हमने यहाँ पर हजारे की मदद से Coriander के सीड्स में, पॉट्स में अच्छे से वाइटिंग कर दी है। इस तरीके से आपको वाइटिंग कर देनी है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम कुछ दिन का वेट करेंगे और जल्द ही मिलेंगे अपडेट के साथ। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, ये 20 दिन बाद की अपडेट है, ये 20 दिन बाद की शूटिंग है। और ये देखिए, जो हमारे Coriander के सीड हैं वो गर्मियों में भी काफ़ी अच्छे से प्रोपागेट हुए हैं, ग्रो हुए हैं। तो इस तरीके से आप लोग भी गर्मियों में अपने घर पर Coriander को, धनिए को इजीली प्रोपागेट कर सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है आप लोगों को हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लोग इस वीडियो को एक बार लाइक करके इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप लोग हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।